दोस्तों, क्या सबमरीन के Decommissioned होने के बाद इसके Nuclear Reactor को खुले में ही रख दिया जाता है? क्या इससे रेडिएशन नहीं फैल जाएगा? दरअसल अमेरिका और सोवियत यूनियन के बीच एक सॉल्ट ट्रीटी हुई थी, जिसके तहत जब भी दोनों देशों में कोई भी nuclear powered submarine decommission की जाएगी तो कंफर्मेशन के लिए इसके Nuclear Reactor वाले हिस्से को खुले आसमान के नीचे इंसानी आबादी से दूर एक आइसोलेटेड इलाके में रखा जाता है, ताकि दूसरे देश कंफर्मेशन के लिए सैटेलाइट से इसे देख सकें। इस रिएक्टर को बेहद सिक्योर्ड सिस्टम से सील किया जाता है और इसमें न्यूक्लियर मटेरियल भी समाप्त हो चुका होता है, इसलिए न्यूक्लियर रेडिएशन भी नहीं होता है।